सब्सक्राइब कीजिए अफके टेक्निकल को और किलिक कीजिए बेल आइकन पर लेटेस्ट एडिटिंग टेटोरियल सबसे पहले देखने के लिए तो अगर आप भी करना चाहते हैं कुछ इस तरह की बोडी स्टेनिंग वीडियो एडिटिंग तो इस वीडियो को सुरूर से लेकल आज तक देखना बिल्कुल भी मत बुलिएगा टो सबसे पहले आप देख लिए कि आपको अपनी फोकुल किस तरह से रिकशार करनी कुछ इस तरह से आपको अपनी 20G रिकॉर्ट करनी अपनी वीडियो को तो आप यह ग्रिन का फोक् destructive description में लिंक है वहाँ से download कर सकते हैं और से gallery में open करके ऐसे scan करता हुए आपको video record करनी है तो अगर आप भी बनाना चाहते हैं कुछ इस तरह की video तो इसके लिए आपको सबसे पहले यह करना पड़ेगा कि description खोलना पड़ेगा नीचे इस video को नीचे हमारी video का title है उस title पर क्लिक किये तो description खुल के आजाएगा यहाँ पर यह बड़ी वाली link आपको मिल जाएगी इस पर आपको क्लिक कर दिना है दोस्तों सिंप्ली और यह फिर open हो जाएगी तो इसे open करने के बाद आप धान रखें कि आपका internet खुला हो तो यहां मैं अपना internet खुल देता हूं और यहां पर जैसे यह search करेगा तो कुछ इस तरीके का आना वाला है भी यहां आपको एक background मिलेगा इस background को आपको टच करके रखना है और save कर लेना है इसे सिंप्ली आपको download कर लेना है उसके बाद आपको काइन मास्टर खुलना है यहां मैंने अपना काइन मास्टर खुल लिया है अगर आपके काइन मास्टर में वीडियो लेयर सपोर्ट नहीं क यहां आप एक empty project ले लिए सिंप्ली और empty project लेने के बाद मीडिया ब्राजर में जाए और अपने उसी फोटो को जो आपने डाउनलोड किया था उसी यहां पर आपको ले आना है सिंप्ली यहां पर मैं ऐसे ले आया हूं तो यहां थोड़ा cropping का option है बीच में तो आपको यह यहां चली जाना है सिंप्ली तो मैं यहां पर cropping को open करूंगा भी यहां मैंने इसे cropping open कर लिए और यहां इसे थोड़ा जूम कर लिना है कुछ इस तरह से मैंने जूम कर लिया है और equal to के sign पर आपको क्लिक कर दिना सिंप्ली से थोड़ा बड़ा करना है और आपने जो वीडियो लेकर आता हूं तो यह मेरी कुछ वीडियो थी तो मैं इसे थोड़ा कट कर लेता हूं यहां इतना मैं इसे कट कर देता हूँ और इस पर long press करता हूँ और इसे ड्रैग कर करके शुरुआत में ले जाता हूँ और सिंपली यहां पर end पर इसे cut कर देता हूँ Trim to right और अपनी video layer पर क्लिक करना है और यहां पर बीच में एक option है इस पर क्लिक कर देना है तो यहां पर मैंने इसे क्लिक कर दिया है और यहां फुल कर दिना है इसे यहां पर क्लिक करके और सिंपली राइट पर क्लिक करना है और फिर से अपनी वीडियो लेर पर टच करना है और क्रोमा की के ओप्षन को एनेवल कर दिना है सिंपली तो यहां मैंने क्रोमा की एनेवल क तो यहां मैंने इस बढ़ा लिआ है अम ऐसे ठोड़ा ऐसे कर देता हूँ तो यहां पर यह आपकी बन के तयार हो जाएगी अब आप इसे year पर क्लिक करके सेफ कर सकते हैं और यह आपकी विडियो बन के तयार है सिंपली से सेफ कीजिए और इंजोई कीजिए